हाय दोस्तों, मैं आपका दोस्त ABDUL KURAD. तो दोस्तो अभी आप देख सकते हैं ये SAWARAJ 744 FE जिसके साथ में रोटोवेटर लगा हुआ है। तो दोस्तों इस ट्रैक्टर में कुछ पेचीदा रीज़न है, कुछ ये बहुत कम होने वाला फॉल्ट है। आज से 3 या 4 साल पहले मेरे सामने ऐसा ही फॉल्ट आया था, जिस टाइम पे मैं यूट्यूब पे वीडियो नहीं डालता था, लेकिन आज ये फॉल्ट दोबारा से मेरे सामने आया है। दिखने में बहुत छोटा है क्योंकि मैंने उसको चेक किया दोस्तों। तो इसमें होता ये है कि जुताई के दौरान ये ट्रैक्टर कोई भी एप्लीमेंट लगा है, फिलहाल तो रोटोवेटर लगा है, तो ये जैसे बल आता है ये ट्रैक्टर दब जाता है और अचानक से पटाखा मारता है, ये पटाखे फोड़ रहा है। तो आखिर इसमें ऐसा क्या हुआ है? क्योंकि दोस्तों मैंने उसका पूरा डीजल का लाइन चेक किया तो ये वजह बहुत कम होने वाली है, लेकिन कभी अगर किसी मैकेनिकल ने गलत डिसीजन ले लिया और उसका पूरा DIESEL PAMP खोल दिया तो हमारे किसान भाई की जेब खाली हो जाती है, फालतू में उसका 8 से 10 हज़ार रुपया लग जाता है। तो मैंने सोचा कि ये किसानों के लिए वीडियो बहुत ही ज़रूरी है। तो दोस्तों जानकारी के लिए आपको पूरा वीडियो देखना होगा। तो चलो मैं उसकी वजह दिखाता हूँ कि आखिर है क्या। हाँ तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये ट्रैक्टर दब रहा है और पटाखे ले रहा है, और ये पटाखे लेने की बहुत सी वजह होती है, लेकिन दब रहा है तो आप शायद समझ गए कि ये ट्रैक्टर में डीजल नहीं मिल रहा है जितना मिलना चाहिए, उसी की वजह से ये दब रहा है। बिल्कुल बात सही है, लेकिन ये डीजल क्यों नहीं मिल रहा है, कहाँ पे लॉक है, वो देखना है। तो दोस्तों ये कॉक इसका ऑन है और ये पूरा डीजल का लाइन मैंने चेक कर लिया, ये फिल्टर भी, दोनों फिल्टर ये वाला भी चेक किया, फिर भी ये वाली लाइन में डीजल बहुत कम आ रहा है, क्यों, वो मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ से मैं 19 नंबर की चाबी से ये बेंजो को लूज़ करके आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पे डीजल किस तरह से आ रहा है। यहाँ पे डीजल का बहाव दोस्तों तेज़ी से होना चाहिए, देख सकते हैं यहाँ तो बहुत कम। इस तरह से फ्यूल पंप लगाने पे बिल्कुल तेज़ी के साथ, प्रेशर के साथ यहाँ पे डीजल निकलना चाहिए, इसका बहाव होना चाहिए, जो फ़िलहाल बहुत कम है। तो आखिर ये डीजल कहाँ पे लॉक हुआ है, मैंने पूरी लाइन चेक कर ली। तो आप ये वीडियो को लास्ट तक वॉच करना। और देख सकते हैं दोस्तों यहाँ से मैंने इसका इस जगह पे जो रिटर्न वाल लगा होता है ये वाला हमने निकाला, ये भी ठीक है। और यहाँ पे इस तरह से फ्यूल पंप लगाने से दोस्तों तेज़ी के साथ डीजल का बहाव होना चाहिए, फ़िलहाल नहीं हो रहा है, होता है लेकिन बहुत कम। तो मैं इसकी वजह दिखाता हूँ आपको। और यहाँ पे दोस्तों ये कॉक में जो फिल्टर लगा होता है वो भी मैंने क्लीन कर लिया, पूरी लाइन मैंने चेक की। अभी इसका जो छोटा फिल्टर होता है ग्लासी वाला वो भी मैं नया डाल देता हूँ। तो आप ये वीडियो को लास्ट तक वॉच करो दोस्तों, उसकी मेन वजह तक मैं आपको लेके जाऊँगा।
हाँ तो दोस्तों मैंने इसका जो छोटा फिल्टर होता है ग्लासी वाला वो नया डाल दिया, पुराना देख सकते हैं जो कढ़ाई में है। तो दोस्तों उसका मेन रीज़न जो मेरे साथ जो मामला हुआ था वो मैं आज आपके साथ शेयर करता हूँ। सेम वही रीज़न इस ट्रैक्टर में है। तो इस तरह से ये वाला फ्यूल पंप हमें यहाँ से खोलना है, देख सकते हैं कुछ इस तरह से। और हाँ दोस्तों यही मामला मेरे साथ हुआ था और उस दौरान मैं काफ़ी परेशान हुआ था। तो इस तरह से दोस्तों हमें ये हैंड फ्यूल पंप को यहाँ से निकालना है और देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे डीजल नहीं आ रहा है, इस जगह पे डीजल आना चाहिए, डीजल नहीं आ रहा है। इसका मतलब ये डिलीवरी वाल चिपका हुआ है, इसमें जाम है, देख सकते हैं। सही में दोस्तों ये बुरी तरह से जाम है, देख सकते हैं काफ़ी जाम है। और दोस्तों ये जैसे मैं इसको निकालूंगा यहाँ पे डीजल का बहाव आप देख सकते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों इस तरह से डीजल का बहाव होना चाहिए। तो ये मामला देखा आपने, ये वजह छोटी है लेकिन कई बार क्या होता है दोस्तों, कभी-कभी बहुत महंगी होती है ये वजह। तो देख सकते हैं इस तरह से ये काम करता है। जैसे हमने दबाया ये डीजल बंद है, जैसे उससे प्रेशर हट जाएगा दोस्तों यहाँ से डीजल आना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों कई बार क्या होता है, अगर हमारे कोई मैकेनिकल भाई को समझ में नहीं आया और गलत डिसीजन लेके DIESEL PUMP खोल दिया तो फालतू में हमारे किसान भाई का दस हज़ार रुपया लग जाएगा। तो ये मामला मेरे साथ हुआ था, तो मैंने सोचा कि चलो शेयर कर लूँ। तो दोस्तों मैं इसको अभी बंद करता हूँ, डीजल कॉक बंद करो। तो अभी मैंने इसका लाइन बंद किया क्योंकि मुझे फ्यूल पंप लगाना है, तो यहाँ से डीजल का बहाव होता रहेगा। तो दोस्तों आपने देखा ये मेन वजह, ये इसकी मेन वजह थी, ये डिलीवरी वाल चिपका हुआ था। इसी की वजह से दोस्तों ये ट्रैक्टर दब रहा था और पटाखे ले रहा था और इसी की वजह से दोस्तों ये डीजल आगे नहीं जा रहा था। तो अभी हमने इसको ऑन किया और यहाँ पे फ्यूल पंप लगाएंगे। पहले यहाँ पे दोस्तों आपने देखा था डीजल का बहाव बिल्कुल नहीं था, लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से डीजल का बहाव होना चाहिए। तो हमारा ये प्रॉब्लम अभी सॉल्व हो गया है। तो दोस्तों देखा आपने, ये वजह छोटी है लेकिन सही में कई बार क्या होता है, हमारे जो मैकेनिकल भाई है जो बेचारों को जल्दी समझ में नहीं आता है, वो गलत डिसीजन ले लेते हैं और DIESEL PUMP को खोल देते हैं, फिर लागत हो जाती है फालतू में, क्योंकि DIESEL PUMP वाला पूरा खोलेगा, उसको एक एक चीज़ को चेक करेगा, तो वो तो फालतू में पैसा बना लेगा दोस्तों। सभी ऐसा नहीं करते हैं और करना भी नहीं चाहिए, लेकिन चंद लोग ऐसे होते हैं ना, तो किसान भाई का पैसा फालतू में जाता है। तो वजह छोटी थी लेकिन आपको बताना मैंने मुनासिब ज़रूरी समझा। तो शायद आपको ये वीडियो पसंद आएगा, पसंद आए तो इसे शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलो दोस्तों मैं आपको ट्रैक्टर स्टार्ट करके दिखाता हूँ और उसका फायरिंग क्या है वो भी सुनाता हूँ।
हाँ तो दोस्तों मैंने अभी पूरा फिटिंग कर लिया है, तो मैं आपको ट्रैक्टर स्टार्ट करके दिखाता हूँ। तो देख सकते हैं दोस्तों मैंने ट्रैक्टर को स्टार्ट किया। अब मैं उसको फुल आरपीएम यानी फुल रेस करके भी आपको दिखाता हूँ। इसका फायरिंग देखें कितना मज़ेदार है। तो दोस्तों मैं ट्रैक्टर को बंद करता हूँ। ये ट्रैक्टर फ़िलहाल अपने कार्य के लिए कंप्लीट है और ये है ट्रैक्टर ऑनर उस्मान भाई, इन्हीं का ट्रैक्टर है। तो दोस्तों हम जल्दी ही मिलेंगे ऐसे ही कोई वीडियो में। धन्यवाद।